नमस्कार। तुला राशि वाले, आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताना चाहता हूं, और बताना यह है कि ऐसे तो आप अपने परिवार और समाज सभी को लेकर के चलते हैं, इतना तक कि आपका भले ही थोड़ा नुकसान हो जाए, लेकिन आप अपने नौकरी और व्यापार में जो आपके अधीन लोग काम करते हैं उनके लिए भी पूर्ण रूपेण ख्याल करते हैं, भले ही उसमें थोड़ा आपका भी प्रॉफिट कम हो जाए या नुकसान हो जाए। लेकिन आपके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह होती है कि आप अपने फ्यूचर को परफेक्ट सेट करके नहीं चल पाते हैं। तो मैं यही बोलूंगा कि अगर आप अपने फ्यूचर को परफेक्ट सेट करके चलेंगे तो शुक्र क्या है, लेविश लाइफ का कारक ग्रह, यानी वर्तमान में ही आपको भटकाता है। और आप अगर अपने जीवन में भविष्य के बारे में प्रॉपर सोच करके चलेंगे तो आपके साथ जीवन में कभी किसी प्रकार का भी कोई परेशानी आ ही नहीं सकता है और आपका जीवन भी बहुत ही स्थिरतापूर्वक चलेगा। इसलिए जीवन में थोड़ा अपने बारे में विचार करें और इस फॉर्मूला को लागू करें, जीवन में राहत मिलता हुआ नजर आएगा। नमस्कार प्रिय तुला राशि वाले, स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही खास कार्यक्रम जनवरी 2024 का, यानी साल 2024 का पहले महीने का संपूर्ण राशिफल में। इस राशिफल में मैं आपको बताऊंगा कि कैसा रहेगा आपके जीवन में, आपके कर्म क्षेत्र से लेकर के इनकम, संपत्ति, संतान, दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ, यानी जीवन के जितने मूलभूत अंग होते हैं, इन सभी के बारे में बहुत ही बृहद चर्चा करूंगा। ये जो राशिफल रहेगा चंद्र राशि पर आधारित है। जिनको अपना चंद्र राशि पता है उसके अनुसार देखिए, जिनको अपना चंद्र राशि नहीं पता है आप लग्न या नाम के अनुसार देख सकते हैं। वीडियो का अंतिम पड़ाव में मैं कुछ उपाय भी बता दूंगा, ताकि अगर ग्रहों में किसी प्रकार की कोई अस्थिरता है तो पूरे महीने के राशिफल को आप किस प्रकार से बेहतर बना सकते हैं। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, ये जो राशिफल है गोचर के आधार पर आधारित है, जिसमें मैं ये नहीं बोल सकता कि 100% ये मैच हो सकता है। अगर अपने जीवन के बारे में प्रॉपर जानना चाहते हैं तो नंबर स्क्रीन पे है, आप पेड अपॉइंटमेंट लेकर के जन्म कुंडली विश्लेषण करा सकते हैं। तो चलिए तुला राशि वाले, सबसे पहले प्रारंभ करता हूं, कैसा रहेगा आपके जीवन में 2024 का पहला महीना, यानी मंथली हॉरोस्कोप 31 दिनों का 1 जनवरी से 31 जनवरी तक का राशिफल में। सबसे पहले मैं प्रारंभ करता हूं तुला राशि वाले, आपके पहले साल के पहले महीने में, माफ करेंगे नए साल के पहले महीने में कर्म क्षेत्र का हाल कैसा रहेगा। प्रिय तुला राशि वाले, यहां पे एक बात मैं अवश्य बताना चाहता हूं। यहां पे सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण है ये कि मंगल का जो है अष्टम दृष्टि आपके जीवन में वह पूरे महीने नीच का पड़ रहा है कर्म क्षेत्र में। मतलब पूरे महीने आपको कर्म क्षेत्र में बहुत ज्यादा संघर्ष और स्ट्रगल करना पड़ेगा। और मंगल 14 जनवरी से उदय होगा तो और अपने प्रभाव में ज्यादा आएगा। 15 जनवरी से सूर्य मकर राशि में जाएंगे और अपनी सप्तम दृष्टि से कर्म क्षेत्र को देखना प्रारंभ कर देंगे। मतलब आपको 15 जनवरी तक अपने कर्म क्षेत्र में, व्यवसाय में कुछ खास लाभ नहीं मिलेगा। 15 जनवरी तक नौकरी में परिवर्तन या फिर प्रमोशन को लेकर के कुछ खास स्थितियों में सपोर्ट नहीं मिल पाएगा।
हालांकि जिनको नए नौकरी व्यवसाय को लेकर के प्रयासरत हैं या किसी पद के लिए 15 जनवरी तक कुछ नहीं होगा। 15 जनवरी तक कर्म क्षेत्र में सूर्य की दृष्टि जाएगी तो नई नौकरी व्यवसाय के योगों में वृद्धि होता हुआ दिखेगा। इसके अलावा जो है सैलरी भी इंक्रीज होती हुई दिखेगी आपके कर्म क्षेत्रों में। प्रमोशन पदोन्नति के अलावा पिता माता से और आपके सीनियर से सपोर्ट बहुत ही बेहतर बनता हुआ नजर आ रहा है। कैसा रहेगा आपके जीवन में लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का हाल? इस महीने लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में जबरदस्त प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है, इसमें कहीं से कोई शक नहीं है। 18 जनवरी तक इस मामले में सफलता के रास्ते बिल्कुल खुले हुए हैं। 18 जनवरी के बाद थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, परंतु इसका मतलब यह नहीं है कि लाभ नहीं है। इनकम की स्थिति के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तुला राशि वाले आपके आय कारक सूर्य होते हैं और सूर्य 15 जनवरी तक तृतीय भाव में बैठे हुए हैं, फिर ये केंद्र में आएंगे। एक बात तो 100% कंफर्म हो गया कि आय की स्थिति बहुत ही अच्छी है इस महीने। जब सूर्य केंद्र में आएंगे तो और बलशाली होंगे, परंतु 15 जनवरी तक वो मित्र की राशि में है, तो 15 जनवरी तक ये मित्र की राशि में है और 18 जनवरी तक बुध भी धन भाव, माफ करेंगे, शुक्र भी धन भाव में बैठा हुआ है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि 18 जनवरी तक आपको कहीं से भी धन की कमी नहीं होगी। जो भी महत्वपूर्ण काम पैसे को लेकर के अटके हुए हैं वह निकलेगा। एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड भी लाभ होता हुआ पूर्ण रूप में नजर आएगा। और इसके अलावा जो है आपके जीवन में जहां भी पैसे फंसे वो निकलते हुए दिखेंगे। हाँ, 15 जनवरी के बाद आय का मालिक केंद्र में जरूर जाएगा, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन शत्रुगत राशि होने के कारण आपको 15 जनवरी के बाद बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा। जिनको विदेशों से पैसे का लेन देन चलता हो उनके लिए समय बहुत ही बेहतर रहेगा, लेकिन जो प्रॉपर्टी से रिलेटेड या कोई संपत्ति वगैरह बेच करके इनकम की स्थिति को प्राप्त करना चाहते हैं, आपके लिए थोड़ी सी दिक्कतें हो सकती हैं, या आपके अंडर में जो लोग काम कर रहे हैं उनसे थोड़ी सी मतभेदता की स्थिति बन सकती है। तो इस मामले में आपको अपने काम पे बहुत ही सावधानी पूर्वक ध्यान देना है और पैसे को लेकर के आपको 15 जनवरी के बाद थोड़ा सावधान रहना है। विदेश यात्रा का हाल कैसा है? पूरे महीने विदेश यात्रा के हाल बहुत ही अच्छे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। आपके आय कारक सूर्य जो है वो तृतीय भाव पे है। 15 जनवरी तक किसी प्रकार का भी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड या किसी प्रकार की परेशानी है विदेश यात्रा को लेकर के तो वह सॉल्व होता हुआ दिखेगा। लेकिन 7 जनवरी के बाद बुध अपने धन अपने तृतीय भाव में वृश्चिक को छोड़ के धनु राशि में आएंगे तो कारकत्व स्थान होता है और बुध भाग्य का मालिक होता है। तो 7 जनवरी के बाद विदेश यात्रा होना 100% संभव है। खास करके 7 जनवरी के बाद जिनका कानूनी परेशानी या डिस्टर्बेंस है तुला राशि वाले, उनके लिए विदेश यात्रा के रास्ते पूर्ण रूप में खुलते हुए नजर आएंगे। कैसा रहेगा आपके जीवन में दाम्पत्य जीवन का हाल, ये बहुत महत्वपूर्ण है। तुला राशि वाले, आपके विवाह कारक मंगल हैं और मंगल तृतीय भाव पे बैठे हुए हैं, इसमें कहीं से कोई शक नहीं है। और ये बात में भी 100% सच्चाई है कि शनि की नीच दृष्टि तो सप्तम भाव पे है ही, मतलब शनि तो चाहता ही नहीं है कि आपका वैवाहिक जीवन में सुधार आए। 14 जनवरी तक नए नए विवाह के रिश्ते बहुत ही अच्छे आएंगे। चौदह जनवरी तक, मतलब जिनको नया विवाह करना है उनके लिए दिक्कत नहीं है, लेकिन जिनका सेपरेशन था, मतभेदता था, अस्थिरताएं थी, आपके लिए चौदह जनवरी को मंगल उदय हो जाएंगे। तो जिनके विवाह के रिश्ते आ रहे थे या जिनका सेपरेशन था या डिस्टर्बेंस था, चौदह जनवरी के बाद हंड्रेड परसेंट सॉल्व होता हुआ ये नजर आ रहा है। यानी वैवाहिक जीवन से रिलेटेड जितने भी प्रकार की समस्याएं हैं वह चौदह जनवरी तक ठीक होता हुआ दिखेगा। और ससुराल पक्ष से रिलेटेड जो समस्याएं थी वह आपके अठारह जनवरी तक हंड्रेड परसेंट सॉल्व होता हुआ नजर आ रहा है। चलिए जानते हैं कैसा रहेगा भूमि, मकान, वाहन और संपत्ति का हाल। तुला राशि वाले, भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति कारक शनि अपनी राशि में है, बहुत ही प्रबल पोजीशन पे है। पंद्रह जनवरी से सूर्य जो है वो चतुर्थ भाव पे जाएगा। सूर्य क्योंकि आय का मालिक है और चतुर्थ भाव में जाएगा तो तुला राशि यानी शुक्र के वो शत्रुगत संबंध रखते हैं, लेकिन आय के अधिपति होने के कारण सूर्य शुभ फलदायी हो जाएगा। अतः जैसे ही सूर्य चतुर्थ भाव पे जाएगा आपके माता पिता से तालमेल को ठीक कर देगा। भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति से रिलेटेड जो भी लिटिगेशन है वो दूर हो जाएगा। आप अपनी संपत्ति बेचना चाहते हैं, परफेक्ट दाम में बिकेगा। अगर आप फॉरेन में है या कहीं हैं और कोई संपत्ति बेचना चाहते थे तो वह भी होता हुआ दिखेगा, या विदेशों में संपत्ति वगैरह परचेज करना है तो भी समय बेहतर रहेगा। लेकिन पंद्रह जनवरी के बाद जो आपके संपत्ति से रिलेटेड किसी प्रकार के विवाद से बचना है, छोटे मोटे नुकसान भी अगर होते हैं तो उसको सहन करके बड़ा काम को छोटे पे ध्यान ना देके निकाल लेना है। चलिए जानते हैं कैसा रहेगा लव लाइफ, शिक्षा, संतान का हाल। यह बहुत महत्वपूर्ण है। तुला राशि वाले, एक बात तो हंड्रेड परसेंट कंफर्म हो रहा है कि आपकी कुंडली में पंचम भाव का शनि पूरे महीने शिक्षा में लाभ स्थिति को देगा, संतान कंसीव होने से रिलेटेड गुड न्यूज देगा। लेकिन आपके द्वितीय संतान को लेकर के जो दिक्कतें चल रही हैं या स्वास्थ्य खराब चल रहा है या परेशानी चल रहा है, वह चौदह जनवरी से जब मंगल उदय हो जाएंगे तो सफल होना चालू हो जाएंगे। ये बहुत ही अच्छा बात बता रहा हूं मैं। इसके अलावा जो है संतान से धन की प्राप्ति है, संतान की उच्च शिक्षा का योग है, संतान के विवाह को लेकर के भी आपके पूरे महीने समय बहुत ही बेहतर नजर आ रहा है। और साथ में जो है खास करके कोई तृतीय संतान को लेकर के परेशान है या जिनका पढ़ाई रुका हुआ था दोबारा अपनी पढ़ाई को प्रारंभ करना चाहते हैं तो इस मामले में सात जनवरी से बेहतर लाभ होता हुआ नजर आएगा। कैसा रहेगा आपके जीवन में स्वास्थ्य और कर्ज की स्थिति? मैं बहुत सीधी बात करता हूं, स्वास्थ्य और कर्ज की स्थिति इस महीने बहुत ही बेहतर होने वाला है। जहां तक लव लाइफ की बात मैं करूं, चौदह जनवरी के बाद आपका प्रेम से विवाह के योग में भी बहुत ही बेहतर वृद्धि होता हुआ नजर आ रहा है। या लव लाइफ में ब्रेकअप या फिर एकदम एक दूसरे से डिस्कनेक्टेड जो हुए पड़े थे रिश्ते, वह पुनः कनेक्टिविटी की ओर जाएगा। जहां तक बात मैं करूं केस मुकदमा का हाल कैसा है, सात जनवरी के बाद केस मुकदमा से रिलेटेड आप विजयी हो रहे हैं। जहां तक मैं बात करूं हेल्थ की स्थिति की, सात जनवरी से जो आप सर दर्द, गले में टॉन्सिल से रिलेटेड और पेट संबंधित समस्या से आप बैक पेन से जो परेशान हैं, वो सात जनवरी से बिल्कुल होता हुआ नजर आ रहा है। उपाय के तौर पे क्या करना चाहिए? उपाय के तौर पे प्रत्येक दिन माता लक्ष्मी को सूखा नारियल, गड़ी या फिर नॉर्मल नारियल पानी वाला आप भोग के स्वरूप में चढ़ाइए, या माता लक्ष्मी को जो है आप अगर चाहें तो आटे का लड्डू या फिर आटे का चूरमा भी चढ़ा सकते हैं। पूरा महीना बहुत ही बेहतर जाएगा। तो प्रिय तुला राशि वाले, कैसा रहेगा आपके जीवन में 2024 का पहला महीना यानी जनवरी महीने का हाल, इसकी संपूर्ण और बृहद जानकारी मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत कर दिया। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से संतुष्ट होंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।